तो हेलो गाईज आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर आज हम आपको बताने जा रहे हैं OPD appointment के बारे में कि आप घर बैटे ही अपनी appointment book कैसे कर सकते हैं तो सबसे पहले patients के लिए बड़ी खुसकवरी यह है कि पहले patients को hospital की लंबी लाइनों में घंटों इंतजार करना पड़ता था इसी समस्या को लेकर government ने एक side launch करी है ors.government.in के नाम से इस side की मदद से आप घर बैटे ही अपनी appointment book कर सकते हैं then side से patient को बहुत सारे benefits हैं जैसे की बहुत से patients ऐसे रहते हैं कि अपनी health tissue के कारण hospital नहीं जा सकते जोइब आप आप चार्वार कार मना में जा रहते हैं जोब झाला हैं... यद्थ को चार्वा है जा बहुत से एिसा सकते हैं चार्वार कि अपनी हैं आप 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 बहुत से लिए करेदा हैं झाल झाल आपने पहले ही कर लिया है तो आपको इसकी जवरत नहीं होगी एंड लास्ट आपका आजाता है गेट कनफर्मिशन एसेमेस तो यहाँ पर हम रैंडमली कोई भी स्टेट सेलेक्ट कर लेते हैं तो हम डैली को सेलेक्ट कर लेते हैं एंड देन आपका यहाँ पर आजाता है Hospital select करना तो यहां पर हम randomly कोई Hospital select कर लेते हैं डैली में एम्स टॉप high rated hospital है तो हम एम्स को select कर लेते हैं फिर आपका जाता है appointment booking यहां पर जैसे कि आपको मैंने शुरुवात में बताया था यहां पर आपको दो अप्शन देखने के लिए मिले हैं एक मिला आपको फिजिकल वाला और एक मिला आपको वीडियो गॉल बाला जिसके बारे में आपको मैं सुरुवात में ही बता चुका हूँ नीचे आएंगे आपको नीचे मिलेगा for existing appointment अगर आपको अपना appointment का status चेक करना है तो आप यहां से चेक कर सकते हैं अगर आपको अपनी appointment slip चाहिए तो आप किसी भी पिर आपका जाता है select appointment type यहां आपको दो डू अप्शन देखने के लिए मिल ले हैं एक मिल आपनी appointment और एक मिला आपको Follow up appointment नीच अगर आप पहली बार साएट पे विजेट कर रहे हैं तो आपका निच अप्य अप्यु आप Anyone को select करना है अगर आप पहले भी साइट पी फिर यहां आपको सेंटर देखने के लिए मिल जाएंगे बहुत सारे यहां पर आपको हर हैल्थ इसू के सेंटर देखने के लिए मिल जाएंगे Cancer, Eye Care तो हम यहां से अपना Center select कर लेंगे फिर यहां आपका आजाता है Department कि आपको कौन से Department में जाना है तो यहां हमारे चार Department दिखा रहा है तो हमें Neurosurgery के पास जाना है तो हम Neurosurgery को select कर लेंगे आपको यहां पर Center देखने के लिए मिल जाएंगे आप यहां से अपना Center select कर सकते हैं मैं यहां पर Randomly एक Center select कर लेता हूँ यहां पर मेरा एक Department 100 कर रहा है तो मैं अपना Department select कर लेता हूँ ओके, यहां पर Clinic select करके यहां आपको उपर देखने के लिए मिल जाएगा जो आपके Green Dates रहेंगी वो आपके Available रहेंगी जो आपके Pink Dates रहेंगी वो आपके Slots पुलोंगे जो आपके Yellow में रहेंगी वो आपके Holy Days होएंगे तो हमारे Green Dates 100 कर रही है 31 तारीक तो हम Select कर लेंगे यहां से Confirm एंड दन जैसा आप देख पा रहे हैं मेरा Interface जैसा So कर रहा है अगर आपने पहली Registered and Login कर लिया है तो आपका Interface So नहीं करेगा और सीधा आपके Appointment Book हो जाएगी अगर आपको अमारी वीडियो informative लगी हो और ऐसी वीडियो के अपडेट्स आपको मिलती रहें तो हमारे चैनल को Like and Subscribe करना ना भूलें आपको ऐसी informative वीडियो आगे मिलती रहेंगी